Hello dear student, dear student, आप लोग के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ आई है। राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन से जो आप लोग के लिए एपीओ की पोस्ट का एडवर्टीज़मेंट आता है, एपीओ में देखिए कुछ चेंजेस किया गया है। चेंजेस करने के साथ उसको सिग्नेचर कर दिया गया है कि एपीओ के पोस्ट का नोटिफिकेशन अब निकाला जाए। वो आप लोग के लिए बहुत ही जल्दी राजस्थान स्टेट से एपीओ की वैकेंसी आने वाली है। तो डियर स्टूडेंट, आप जानते हैं Pariksha Refresher लॉ क्लासेस पिछले 33 वर्षों से कार्य कर रहा है और इस 33 वर्षों में बहुत से लोगों को सिलेक्शन मिला। अभी आपने देखा लेटेस्ट में नवंबर 2023 में बिहार स्टेट में एक दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि ताबड़तोड़ पचास पचपन स्टूडेंटों ने सिलेक्शन दिया, जिनके फ़ोटोग्राफ्स, जिनके इंटरव्यू आप लोग देखते हैं कि Pariksha Refresher यूट्यूब पर आप एक एक स्टूडेंट के इंटरव्यू देख सकते हैं। तो आप लोग को पहले तो गुड न्यूज़ ये देना चाहते हैं कि आप लोग के लिए जो लोग राजस्थान एपीओ का इंडिविजुअल तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो रही है। जो ये ऑनलाइन क्लासेस है ये आप लोगों को गूगल मीट पर मिलेगा। इस पर आप लोग को लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, इसके साथ आपको टेस्ट सीरीज मिलेगा, पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिलेंगे। और देखो डियर स्टूडेंट, राजस्थान जुडिश Rajasthan APO का जो Syllabus अभी आपको आगे बताया जाएगा वो काफ़ी ज़्यादा है। आप अगर ये इंतज़ार कर रहे हैं कि वैकेंसी आएगी, एडवर्टीज़मेंट आएगा, तब हम कोई बैच को ज्वाइन करेंगे, तब आप बहुत पीछे हो जाएंगे। तो चलिए डियर स्टूडेंट, देखिए हम आपको बताना चाहते हैं कि जो अभी आपने देखा कि जो बिहार का एपीओ का सिलेक्शन हुआ उसमें सेलेक्ट ही नहीं हुए स्टूडेंट Pariksha Refresher, बल्कि उन्होंने मेरिट में अपना पोजीशन लिया। जैसा आप जानते हैं कि चारू सक्सेना जो फोर्थ पोजीशन पाई और लेडीज़ में वो नंबर वन पर रही, टॉप पर रही। पवन शर्मा है, ऋचा चौधरी है, ये सब वो स्टूडेंट हैं जिन्होंने मेरिट में अपने स्थान को प्राप्त किया है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि राजस्थान एपीओ से क्या नोटिफिकेशन आया है। देखिए, government of Rajasthan department of personnel से आप लोगों के लिए एक लेटर इशू हुआ है नोटिफिकेशन के फॉर्म में। इसमें यह कहा गया है कि जो राजस्थान प्रोसिक्यूशन सबऑर्डिनेट सर्विसेज होती है उसका अमेंडमेंट किया गया है। और जो ये अमेंडमेंट हुआ है 2024 का, इसमें क्या क्या अमेंडमेंट हुआ है। सबसे पहले तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो एज फैक्टर है। एज को मिनिमम 21 ईयर और मैक्सिमम 40 ईयर, लेकिन इसके साथ साथ कुछ लोगों को एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है। जैसे जो candidate, male candidate belonging schedule caste, schedule tribe, backward class, more backward class and economically weaker, उनको पाँच साल का छूट दिया गया है अपर एज लिमिट में।
जो वुमेंस कैंडिडेट है, जनरल कैंडिडेट, जनरल कैटेगरी की, उनको पाँच साल और दस साल उनको छूट दिया गया जो वुमेन कैंडिडेट बिलोंगिंग है S C, S T, backward class, more backward class and economically weaker class. तो ये देखिए ये तीन जो ए बी सी है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए और एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आई है। वो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि जो राजस्थान का एपीओ का एग्ज़ाम होगा, इसमें देखिए ट्वेंटी वन ए सब क्लास है scheme of examination and syllabus. तो जो एग्ज़ामिनेशन है वो प्री होगा और मेंस, तो दो स्टेजेस में होगा। ध्यान रखिएगा, साफ साफ लिखा हुआ है two stages, prelims and mains. जो प्रीलिम्स है उसमें जितनी पोस्ट आप लोग के लिए एडवर्टाइज होगा उसका फिफ्टीन टाइम, सपोज करिए टू हंड्रेड पोस्ट आती है तो तीन हज़ार स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे मेंस के लिए। तो फिफ्टीन टाइम्स स्टूडेंटों को क्वालिफाई कराने के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी से बोला गया है। इसके बाद देखिए आप लोग के लिए जो और इम्पोर्टेंट है वो है Syllabus. देखिए सबसे पहले है हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट्स होना है, यानी कोई एक्सपीरियंस नहीं है। जो पहले आप लोग के लिए एक्सपीरियंस था दो साल का, वो ख़त्म कर दिया गया है। कोई भी स्टूडेंट जो एल एल बी थ्री इयर्स का किया है या फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड बी एल एल बी का कोर्स किया है, वो एलिजिबल है इस एग्ज़ाम को देने के लिए। और देखिए जो डिवोर्स लेडीज़ हैं या विडो लेडीज़ हैं, तलाकशुदा महिला या जो विधवा महिला हैं, उनको Rajasthan APO में कोई इनका ये मैक्सिमम एज नहीं, कोई भी भर सकता है, कोई भी भर सकता है। अगर मान लीजिए किसी विडो की या डिवोर्स लेडीज़ की एज इस समय 58 ईयर है, 55 ईयर है, तो वो भी फॉर्म डाल सकती है। ये बहुत ही गुड न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो विडो और डिवोर्स है। देखिए जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स के क्वेश्चन हैं उसमें प्रीलिम्स में उसमें सेवेंटी परसेंट जो होगा वो लॉ से होगा और थर्टी परसेंट दिया जाएगा वो हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का। और देखिए जो ये एग्ज़ाम होगा वो एमसीक्यू होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। और जो प्रीलिम्स है उसका मेंस के एग्जामिनेशन में मेरिट में कोई उसको जोड़ा नहीं जाएगा, बल्कि ये क्वालिफाइंग होगा। अगर आप प्रीलिम्स को क्वालिफाई कर लेते हैं then you are entitled for mains examinations. तो देखो जो मेंस एग्जामिनेशन है इसका इन्होंने बोला दो पेपर होगा, एक लॉ का होगा और दूसरा लैंग्वेज का होगा।
एग्ज़ाम का डेट
जो लॉ का पेपर होगा वो 300 मार्क्स का होगा, थ्री आवर्स का होगा। देखिए ये रिटर्न होगा, ये ध्यान रखिएगा। और जो लैंग्वेज का पेपर होगा वो 50 का, मतलब 100 नंबर का होगा, 50 का जनरल इंग्लिश और 50 का जो होगा वो जनरल हिंदी, और ये दो घंटे का होगा। ये ध्यान रखिएगा कि ये जो एग्ज़ाम आप लोग दोगे फर्स्ट पेपर सेकेंड पेपर, इसमें फोर्टी परसेंट यानी चालीस परसेंट आपको पाना ज़रूरी है। अगर आप चालीस परसेंट लॉ में नहीं लाते, चालीस परसेंट इंग्लिश वाले हिंदी में नहीं लाते, तो आप एलिजिबल नहीं होगे, मेरिट में आपको नहीं गिना जाएगा। अब आता है Syllabus. देखो डियर स्टूडेंट, जो ये Syllabus लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा, ये प्री और मेंस दोनों का है। अब इसको ज़रा आप ध्यान से देखते जाइए। पहला है Indian Penal Code, IPC, Indian Evidence Act, Code of Civil Procedure यानी criminal procedure CrPC, SC ST Act, Protection of Child from Sexual Offences Act जिसको हम लोग पॉस्को बोलते हैं, जुवेनाइल जस्टिस जिसको हम लोग जे जे एक्ट बोलते हैं, Prohibition of Offender Act, Arms Act, Rajasthan Excise Act, Rajasthan Public Examination Prevention of Unfair Means Act ninety seven nineteen ninety two, the Rajasthan Public Examination miss Measures of Prevention of Unfair Means of Recruitment 2022।
पुराने law measures
तो आप लोग देखिए, पहली बात जो क्रिमिनल लॉ है, जिसको आप लोग लोग बहुत परेशान रहते हैं कि सर नए पेपर से होगा पुराने से होगा। देखिए जितने भी एडवर्टीजमेंट आए हैं या आने वाले हैं, अभी सब अपने उसी ओल्ड एक्ट से होंगे क्रिमिनल के, जो आप लोग आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस के फॉर्म में पढ़ते हैं। ये ध्यान रखिएगा, जब नया वाला इन्फोर्स हो जाएगा, इन्फोर्स होने के बाद जब एडवर्टीजमेंट कोई आएगा तब उसके बारे में नया वाला हम लोग को पढ़ना है। लेकिन आप लोग नया वाला मंगा के रख लीजिए। Pariksha Refresher लॉ क्लासेस से भी नया वाला निकला हुआ है कमेंट्री फॉर्म में, हिंदी में भी, अंग्रेजी में आप मंगा के रख लीजिए, क्यों आज नहीं तो कल आपको तो पढ़ना ही पढ़ना है। इसके बाद ये जनरल हिंदी और इंग्लिश है। और देखो ये सब जो नोटिफिकेशन निकला है, ये ज्वाइंट सेक्रेटरी राजस्थान स्टेट के हैं मिस्टर जय सिंह, उन्हीं के सिग्नेचर से ये order in the name of the governor की ओर से निकला हुआ है। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग फुली रेडी हो जाइए और ये आप जान लीजिए कि अगर आज से आप लगेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। आप एडवर्टीजमेंट को बिल्कुल इंतज़ार न करिए। और आप लोग को एक और न्यूज़ देना चाहते हैं कि अभी हमने आपको बताया कि Pariksha Refresher लॉ क्लासेस से 55 स्टूडेंट बिहार जुडिशरी में सेलेक्ट हुए। उन स्टूडेंटों को ऑनर देने के लिए और भी जुडिशल मजिस्ट्रेटों के साथ, जुरिस्टिक पर्सन के साथ, लॉ के प्रोफेसर के साथ, एडवोकेटों के साथ वहाँ पर एक सेमिनार हो रहा है पटना में। और वो सेमिनार 25 फरवरी को इसी साल 2024 में है। कहाँ पर होगा, कैसे पहुँचेंगे, ये आपको स्क्रीन पर शो कर रहा है। हीरा पैलेस, न्यू डाक बंगला रोड, लोधीपुर, पटना। तो आपको 25 तारीख को, 25 फरवरी को 2024 को 11 बजे वहाँ पर पहुँचना है और सर के साथ चाय भी पियेंगे आप लोग। और आप लोग को ये भी बताया जाएगा कैसे आप जुडिशरी को, हायर जुडिशरी को, एपीओ को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करिए। मत इंतज़ार करिए कि चार बार देना पड़ेगा, पांच बार देना पड़ेगा। तो आप लोग से डियर स्टूडेंट पटना में मुलाकात होती है, फिजिकली मुलाकात होगी, वहाँ पर हम लोग सामने रहेंगे। और देखिए जो Pariksha Refresher का इसमें बैच चल रहा है, फरवरी महीने में पूरा डिस्काउंट बैच है, सारी फीस को 50% में किया गया है ताकि ये हर एक स्टूडेंट उसको दे सके फ़ीस को। तो एपीओ का जो आप लोग का जो फीस है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। आपको क्या करना है कि ये दो व्हाट्सअप नंबर हैं, इस पे आप अपना सबसे पहले आधार कार्ड का face side back side send करिएगा। जब वो दोनों आपका आ जाएगा तब आपको कोचिंग का क्यूआर कोड जाएगा। क्यूआर कोड में आप फीस को डिपॉजिट करेंगे, फिर आपको बैच में ले लिया जाएगा। जो लिंक है वो बैच में जाती है। क्लास आपको जो मिलेगी वो ऑनलाइन मिलेगी, गूगल मीट पर मिलेगी। आपको लाइव क्लास करने का मौका मिलेगा, रिकॉर्डेड वीडियो दे, देखने का मौका मिलेगा, इसके साथ टेस्ट सीरीज मिलेगा और आप लोग को पीडीएफ में नोट्स। अब देखो डियर स्टूडेंट, जो Pariksha Refresher लॉ क्लासेस है, आप देखते हैं कितनी तेज़ी से आप लोग के लिए काम करता है। तो आप लोग चाहते हैं कि आगे का वीडियो आपको ऑटोमेटिक मिल जाए बिना कोई आपको इंतज़ार किए हुए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और अपने फ्रेंड्स को भी आप बोलिए कि अगर वो सब्सक्राइब कर लेंगे, देखो ये चैनल फ्री ऑफ कास्ट है, तो आपको क्या होगा, कोई भी न्यूज़ लॉ से रिलेटेड होगी, अपडेट होगा, जल्दी से जल्दी आपको आपके सिस्टम पर मिल जाएगा। Thank you my dear students.